दोस्तों, कुदरत ने हमारे धरती पर ऐसे बहुत से अद्भुत जगहों का निर्माण किया है जो दिखने में बहुत ही रंग बिरंगे और खूबसूरत लगते हैं। और दुनिया में घूमने के लिए ऐसे तो कई अनगिनत जगहें हैं, लेकिन कुछ जगहें ऐसी हैं जिन्हें टूरिस्ट कभी मिस नहीं करना चाहेंगे, और ख़ासकर वे लोग जिन्हें पूरी दुनिया घूमने का बहुत शौक है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे दुनिया के कुछ बहुत ही अद्भुत और मन मोह लेने वाली जगहों के बारे में जो सच में बहुत अमेजिंग है। Number 1, Zhangye Danxia geo park. यह नेशनल पार्क चाइना में स्थित है जो कि 322 किलोमीटर के एक बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है। यह बहुत ही अमेजिंग और रंग बिरंगे चट्टानों के लिए पूरी दुनिया भर में फेमस है। यह पार्क किलियन पहाड़ी पर स्थित है जिसकी ऊंचाई करीब 100 मीटर तक है। यह पहाड़ी करीब 40 मिलियन साल पुराना है। यह बहुत ही चिकनी रंग बिरंगी पत्थर और बलुआ मिट्टियों से मिलकर बनी हुई है जो दिखने में इंद्रधनुष के रंगों के समान दिखाई देती है। इसके रंग बिरंगे होने का मुख्य कारण है यहाँ पर चलने वाली तेज हवाएं और जोरदार बारिश के कारण मिट्टी का कटाव। इस स्थान पर पेड़ पौधों की संख्या न के बराबर है, फिर भी इस जगह पर टूरिस्ट की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है और यह टूरिस्ट पूरी दुनिया भर से आते हैं। कभी कभी यह दिखने में ऐसा लगता है जैसे इंसानों द्वारा इसके ऊपर कलाकारी की गई हो, लेकिन यह लाखों सालों से मिट्टी की कटाव के कारण इसकी निचली परत दिखने लगी है। साल 2010 में इस पर्वत को यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में शामिल किया गया है। चाइना सरकार के द्वारा इस जगह को टूरिस्ट स्पॉट बनाने के लिए झांगे डेंगसिया जियो पार्क पर बहुत बड़ी अमाउंट इन्वेस्ट की गई है ताकि इसे देखने के लिए टूरिस्ट को और भी ज़्यादा आकर्षित किया जा सके। Number 2, crystal cave. यह गुफा आइसलैंड में स्थित है जो बहुत ही अमेजिंग जगहों में से एक है। यहाँ पर जाना और इस जगह को विजिट कर पाना अपने आप में एक बहुत ही अद्भुत अनुभव है। इस जगह पर ऐसा फील होता है जैसे कि किसी अलग दुनिया में एंटर कर गए हों। इस गुफा के अंदर बहुत से छोटे छोटे झरने देखने को मिलेंगे जिससे लगातार पानी बहते ही रहते हैं। हालांकि इसके अंदर जाना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी चैलेंज है, खास करके उन लोगों के लिए जिन्हें ठंड से काफ़ी एलर्जी होती है, क्योंकि यहाँ का तापमान 0 डिग्री सेल्सियस से काफ़ी नीचे रहती है और इतने ठंड में इंसानों का खून तक जम सकता है। क्रिस्टल केव पर आमतौर पर सभी मौसमों में यही हाल नहीं रहता। इसमें बर्फ की मोटी परतें केवल विंटर के सीजन में ही होती है और खून जमा देने वाली ठंड भी विंटर सीजन में ही पड़ती है। शुरुआती समय में इस जगह पर जाने वाले कुछ टूरिस्ट की मौत हो चुकी थी, जिस कारण वहां की गवर्नमेंट के द्वारा टूरिस्ट को यहां आने पर पाबंदी लगा दी गई थी, लेकिन बाद में समय बीतने के साथ सेफ्टी के साथ वहां टूरिस्ट को आने की परमिशन दी गई। Number 3, Perito Moreno glacier. यह ग्लेशियर 250 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और करीब 30 किलोमीटर लंबा है। यह सदर्न पैटागोनियन आइस फील्ड के 48 ग्लेशियरों में से एक है। साइंटिस्ट का मानना है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पूरी दुनिया की ग्लेशियर पिघल रही है। इसके बावजूद भी इस ग्लेशियर में अब तक कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिली है। इस बर्फ की बहुत मोटी और विशाल दीवार को देखने में बहुत ही अमेजिंग लगती है, जो कि बीच बीच में टूटकर गिरती रहती है। यह ग्लेशियर किसी भी दूसरे ग्लेशियर की तुलना में बहुत ही कठोरता से खड़ी है।
यह किसी भी दूसरे ग्लेशियर से थोड़ा अलग है क्योंकि ये 2 से 4 साल के अंतराल में टूटता और बनता है, जो कि वैज्ञानिकों के लिए भी एक असमंजस पैदा कर देती है। इस ग्लेशियर को देखने के लिए टूरिस्ट की भी काफ़ी बड़ी संख्या आती है, जो अर्जेंटीना के अलावे भी दुनिया के विभिन्न हिस्सों से लोग आते हैं। यह दुनिया के बहुत ही मज़ेदार tourist places में से एक है। दोस्तों, आपको इनमें से कौन सी जगह सबसे अमेजिंग और मज़ेदार लगी और आपको इनमें से किसी भी जगह पर जाने का मौका मिले तो आप कहाँ जाना चाहेंगे? आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।